मायरा फाशन, स्वामी कॉंप्लेक्स, अन्वेगा मौल, अजमेर होता क्यों है? तो आज MTTV इंडिया आपको बताएगा कि आचार सहीता क्या है और इसे क्यों लगाया जाता है? राजस्थान में गराम पंचायत की चुनावों की गोशना हो या दिल्ली के विधानसवा चुनावों चुनाव की तारीकों के एलान के साथ ही राजस्थान की पंचायत शेत्रों दिल्ली में आचार सहीता लागू हो गई है। इसका मतलब यह है कि अब इन शेत्रों में विकास का कोई भी कारेन नहीं किया जाएगा। चुनावायोग द्वारा चुनावों का एलान होने के देश में होने वाले सभी चुनावों से पहले चुनाव आयोग अचार सहीता लगाता है। इस दोरान राजनितिक दल उनके उमीदवार आम जनता को कुछ सक्थ नियमों का पालन करना होता है। अगर इन में से कोई भी नियमों का पालन नहीं करता तो चुनाव आयोग उसके खिलाफ कारेवाही कर सकता है, यहां तक कि पार्टी के उमीदवार को चुनाव लड़ने से भी रोका जा सकता है, उसके खिलाफ FIR भी दर्ज करा ही जा सकती है, आचार सहींता लागू हो जाने का मतलब यह है कि इसमें मतदाताओं के बीच अपनी नीतियों तथा कारेकरमों क रखने के लिए सभी उमीदवारों तथा सभी राजनितिक दलों को समान अवसर और बराबरी का अवसर परदान किया जाता है, इस संधर में आधर्श आचार सहींता का उद्देश सभी राजनितिक दलों के लिए बराबरी का स्तर उपलब्द कराना है, अभ्यान को 1960 में किरल विधान सभा चुनाओं के लिए आदर्श आचार सहीता तयार की गई थी, इसे तू एक नियामवली भी तयार की गई, यह दस्तावेज राजनितिक दलों की सहमती से अस्तित्तों में आया और विक्सित हुआ, इसमें यह तै किया गया कि आखिर चुनाओं में क्या क इसके बाद 1962 के लोगसभा आम चुनाओं में आयोग ने इस सहीता को सभी मानेता प्राप्त राजनितिक दलों में वित्रीत किया और राज्य सरकारों से अनुरोत किया गया कि वे राजनितिक दलों द्वारा इस सहीता की स्विकार कराएं और वो उसका पालना करें, फिर 1962 के आम चुनावों के बाद प्राव्द रिपोर्ट यह दर्शाती है कि कौमोबेश आचार सहीता का पालन किया गया 1967 में लोकसवा तथा विधानसवा चुनावों में आचार सहीता का पालन हुआ अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो MTTV इंडिया के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहां सब्सक्राइब करें वीडियो जर्नलिस्ट राजवीर सिंग के साथ मैं ललित खतरी झालन है करुआ का पर देख रहे हैं